Class seven maths NCERT exercise 1.1 question number eight, इसमें क्या करना है आपको, वेरीफाई करना है ए माइनस माइनस बी ये बराबर है ए प्लस बी के। और कैसे वेरीफाई करोगे, ए और बी की वैल्यू आपको दी हुई है, इसके लिए आपको सॉल्व करना है। पहले वाले पार्ट की हम बात कर लेते हैं, तो इसी के अंदर हमको वैल्यू पुट करनी है। ए की वैल्यू कितनी है 21, तो 21 माइनस और बी हमारा 18 है, माइनस एटीन। तो ये हमारा क्या है, इसको हम लिख लेते हैं, चलो लेफ्ट हैंड साइड यानी एल एच एस वाला, ये वाला, ठीक है। और ये हमको क्या दिया है, ए माइनस माइनस बी, इसी के अंदर पुट करना है। तो देखो क्या हो जाएगा, 21 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 18, इसको ऐड कर दोगे तो आपका 39 आ जाएगा। इसी तरीके से हम आर एच एस की बात कर लेते हैं, राइट हैंड साइड वाले की बात कर लेते हैं, ये यानी ए प्लस बी, तो ए की वैल्यू 21, बी की वैल्यू 18, इसे भी ऐड कर लोगे तो 39 आ जाएगा। तो यहाँ से वेरीफाई हो गया कि हाँ बात सही है। सेकेंड वाले पार्ट की बात कर लेते हैं, इसी तरह से लिखेंगे L H S equal to A minus minus B. तो ए की वैल्यू यहाँ पर क्या दी हुई है 118, और ये माइनस और minus one twenty five, minus minus plus हो जाएगा one one eight plus one two five, इसे ऐड कर लेना, ऐड तो कर ही लोगे, एक तो मैं चलिए बता देता हूँ, 118 और 125, इसे ऐड करोगे 8 और 5 13, 13 का 3 यहाँ और 1 कैरी हो जाएगा, 1 1 और 2 ये 4 हो जाएगा और 1 1 2 हो जाएगा, 243। तो ये हो गया हमारा 243, ये लेफ्ट हैंड साइड आ गया। इसी तरीके से आर एच एस की हम बात कर लेते हैं, तो ये ए प्लस बी है जस्ट, तो 118 प्लस 125, इसे भी ऐड कर लोगे तो यही आएगा 243। अब थर्ड वाले पार्ट की बात कर लेते हैं, इसमें ए की वैल्यू क्या दी हुई है, लेफ्ट हैंड साइड हम वैल्यू पुट करेंगे 75 और माइनस माइनस एट्टी फोर, तो ये 75 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 84, ये हो जाएगा 159। आर एच एस की बात कर लेते हैं तो यहाँ क्या है देखो 75 प्लस 84, इसे ऐड कर लोगे 159 आ जाएगा, यानी यहाँ से भी वेरीफाई हो गया कि बात सही है, दोनों तरफ से हमारी वैल्यू सेम आ रही है। फोर्थ वाले पार्ट की हम बात कर लेते हैं, ए की वैल्यू हमारी 28 है माइनस माइनस बी की वैल्यू हमारी 11 है, तो 28 माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 11, तो ये हमारा 39 आ जाएगा। Right hand side value put करेंगे, ये हमारा 28 हो जाएगा प्लस 11 और इसकी वैल्यू हमारी 39 होती है। तो यहाँ देखो चारों में ही हमने देख लिया कि एल एच एस इक्वल है आर एच एस के। और भी क्वेश्चन के सोल्यूशंस की वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको चैप्टर वाइज Playlist का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके देख सकते हो। Okay, thank you.